नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। मैं हूं आपका यारों का यार होस्ट राहुल भोज। लेदर जैकेट पन पहन काला चश्मा लगाए आखिरकार कहां चले हम सबके प्यारे पठान। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहता हूं एक जरूरी इंपॉर्टेंट बात जो कि आप लोगों तक पहुंचानी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दनादन कर लीजिए, और हाँ, सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, R A H U L B H O J. दोस्तों, पठान शाहरुख साहब की अगर बात करें तो पठान शाहरुख साहब ने ब्राउन जैकेट पहन के, एक मस्त सेक्सी सा टी शर्ट पहन के, काला चश्मा लगा के, बाल आगे को करके एक फुटेज आया है। ये एक ऐसा फुटेज है जो ऑफकोर्स थंबनेल में आप इमेज देख रहे हैं, ये एक ऐसा फुटेज है जिस पर लड़कियों के दिल जो है लट्टू हो गए हैं। आखिरकार कहां चल दिए पठान? अभी तो आए थे शारजाह से और अभी कहां चल दिए? तो आपको बताना चाहता हूं, ये वो बात है जो कि आज से मैंने दो महीने पहले बताई थी आपको। हम्म? समझे? ये है दोस्तों डंकी की बात। जी हाँ, डंकी के स्केड्यूल के बारे में मैंने आपको बताया था। बुल्गारिया में शूट करने के बाद, लंदन में शूट करने के बाद ये लोग Budapest, sorry not Bulgaria, Budapest में शूट करने के बाद ये लोग जो हैं वो फाइनली जो है पहुंच गए थे नन अदर देन कहां पे, मुंबई में। मुंबई में इन्होंने सातारा में शूट किया और साथ ही साथ इन्होंने मीरा रोड भाईंदर साइड भी शूट किया। और अब आप लोगों को बताना चाहता हूं तो डंकी की पूरी टीम रवाना हो चुकी है सऊदी अरेबिया के लिए। जी हां दोस्तों, आपको बता दूं तो शाहरुख साहब की <clears throat> डंकी वो पहली बॉलीवुड फिल्म बन गई है जो कि सऊदी अरेबिया में, सऊदी में प्रॉपर तरीके से शूट गई है। आपको बता दूं दोस्तों तो सऊदी में शूट करने वाली ये पहली फिल्म तो है, साथ ही साथ ये भी बताना चाहता हूं कि इससे सऊदी का व्यापार जो है वो भी फलीभूत होगा। जहां पर आपको बता दूं तो आ, कुछ इन्वेस्टर्स हैं जो कि सऊदी से इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कुछ इंडियन इन्वेस्टर्स हैं जो कि सऊदी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो इससे जो है इनका कल्चरल हेरिटेज तो इनहेंस होगा, वहीं साथ ही साथ इनका बिजनेस इन, जो एक तरीके का इन्फ्लुएंस है वो भी इन, आ, काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस होगा। दोस्तों आपको बता दूं तो डंकी में कुछ ऐसे सीन्स हैं जो कि regarding the particular journey of a character है, और ये कैरेक्टर जो है वो पंजाब से, अभी शाहरुख साहब जब वापस आ जाएंगे सऊदी से शूट करके, उसके बाद ये लोग जो हैं दोस्तों आपको बता दूं तो शूट करने के लिए पंजाब जाएंगे और पंजाब के आउटस्किट्स में शूट करेंगे। देखना मजेदार रहेगा, स्पेशली चंडीगढ़ के आउटस्किट्स में ये शूट करेंगे। देखना मजेदार रहेगा कि शाहरुख साहब जो हैं वो किस किस और लुक में नजर आएंगे डंकी के अंदर। डंकी की अगर बात करें तो राजकुमार हिरानी से डायरेक्ट कर रहे हैं, और आपको बता दूं तो तापसी पन्नू, बमन ईरानी और बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो कि इस फिल्म के अंदर अपनी एक्टिंग का जलवा दिखाएंगे। वेल, आपको क्या है कहना इस बारे में कमेंट करके जरूर बताएं। सऊदी अरेबिया में अगर आप लोग रहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कौन-कौन इस बात को सुन के खूब ज्यादा उछल पड़ा है, क्योंकि ये शाहरुख साहब की बात है। फटाफट बताएं और बने रहें चैनल के साथ। Bye bye.